Cross cultural psychology, socialization and social evolution. जिस तरह हम इवॉल्व होने के बारे में सुनते हैं, सिस्टम्स इवॉल्व हुए, टेक्नोलॉजी इवॉल्व हुई, ह्यूमन बीइंग्स जो हैं वो एक स्टेज से दूसरे स्टेज तक पहुँचे, रहन सहन के, सोशल लाइफ के, सोसाइटीज़ सिटीज़ में बदली, जंगल लाइफ जो है वो विलेजेस में बदला, तो ये सारा एक सोशल एवोल्यूशन का प्रोसेस है। Socialization यानी मुआशरे के मुताबिक किसी फ़र्द को ढालना, वो एक बड़ा फैक्टर है इंसानी तरक्की में, और सोशल एवोल्यूशन में यानी समाजी तरक्की में भी ये एक बुनियादी और मरकज़ी हैसियत रखता है। कैसे? जितने सोशियोलॉजिकल वेरिएबल्स हैं, सोसाइटी है, ग्रुप हैं, एटीट्यूड हैं, इनकम है, डेमोग्राफिक्स हैं, कल्चर है, कल्चर के ऊपर जो इम्पैक्ट होता है या किसी मुल्क का की इकोनॉमी का उन लोगों के लाइफस्टाइल पे जो इम्पैक्ट होता है, ये सब सोशियोलॉजिकल वेरिएबल्स हैं। सोसाइटी में वेलबींग के जो हालात हैं, उसके अंदर जो समाजी रवाबत हैं, उसमें जो रस्में, ये सब सोशियोलॉजिकल वेरिएबल्स हैं। तो इनका असर होता है कि इंसान के अंदर समाजी सूझबूझ कैसे पैदा की जा रही है, किस एनवायरनमेंट में सोसाइटी से हम इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो लिमिटेड है या वो बहुत फैली हुई है। मसलन स्मॉल विलेजेस, लिमिटेड कम्युनिटी की इन्वायरमेंट और होती है, बड़े शहरों की और होती है, वहाँ क्लोजनेस है, यहाँ पे अजनबियत ज़्यादा होगी, लेकिन कुछ और तरह के वेरिएबल्स हैं जिनके जिस एनवायरनमेंट में हम रहना फिर सीखते हैं। जब हम बड़े शहर में रहते हैं, बहुत सारी आबादी के साथ रहती हैं और बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़, बहुत सी बिल्डिंग्स हैं, बहुत से सिस्टम हैं, बहुत से ट्रैवल के ट्रांसपोर्ट के सिस्टम हैं, तो वो इन्वायरमेंट्स बदल गई। अब इसमें हम जो एक डिस्टिंक्शन यूज़ होती है वो इंडस्ट्रियल और ट्रेडिशनल सोसाइटी की है। अब ट्रेडिशनल सोसाइटी में तकरीबन दफ्तरों में भी, ऑर्गेनाइजेशंस में भी कुछ ट्रेडिशनल वैल्यूज़ के मुताबिक चीज़ें चल रही होती हैं। मसलन जान पहचान के कल्चर पे कुछ काम हो रहा है, इसमें इनकैलकुलेबल थ्रेट है कि ये पता नहीं कि अगला कोई हादसा या कैटास्ट्रॉफी कब हो जाएगी, क्योंकि वो उस तरह प्लानिंग नहीं होती जैसे इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटीज़ में होती थी। फिर जो अंडरस्टैंडिंग है वो बड़ी सिंपल होती है, किसने क्या किया, किसको ब्लेम करना है, किसकी गलती थी और वो किस वजह से चीज़ हुई। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ऐसे नहीं होता, बड़ा कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड होता है कि इस सब चीज़ के पीछे कौन है, कौन सी एजेंसी है, कौन सा इदारा है, इसमें टेक्निकल फेलियर का क्या हाथ था, मैनेजमेंट का क्या हाथ था, प्लानिंग ना होने, आपको बड़ी देर ले जाते हैं इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ब्लेम और किसी ख़राबी को ट्रेस करते हुए। फिर इसमें ना इनसिग्निफिकेंट पैराडिग्मेटिक रिस्क होता है, यानी वो कोई इतना ज़्यादा नहीं होता। और इसके अंदर अगर आप किसी चीज़ के ऊपर अपना कोई तबसरा कर रहे हैं, आपको खुराक ही चाहिए, सिंपल सोसाइटीज़ में ये होता था, ट्रेडिशनल में खुराक मेन मसला था, ठीक है। तो आपको जो अपना नज़रिया है कि मुझे अपने लिए ये खुराक हासिल करनी है, सोसाइटी की ज़रूरत है, घर की ज़रूरत है, मेरी अपनी ज़रूरत है। इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो है वो किस चीज़ से इन्फॉर्म्ड है? इनइक्वालिटी से। लोगों में बहुत ज़्यादा स्टेटस का, गरीब और अमीर का, पावर्टी और रिच का फ़र्क है, तो ये इंडस्ट्रियल सोसाइटी में बहुत होता है। जो मॉडर्न सोसाइटीज़ हैं, इंडस्ट्रियल है, उनका बड़ा फेथ होता है प्रोग्रेस में, जबकि ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ जो हैं उनको ये प्रोग्रेस से ज़्यादा प्रिजर्व करने का होता है कि जो ऑलरेडी उनका कल्चर है, उनके नॉर्म्स हैं, उनकी ट्रेडिशन और रिवायत है, वो जो उनकी प्रिवेलिंग बिलीफ्स हैं, उसके अंदर उनके तमाम तर अंडरस्टैंडिंग जो है वो ग्राउंडेड होती है। अब जैसा मैंने कहा वो कॉम्प्लेक्स होती हैं। ट्रेडिशनल सोसाइटी जो है उनमें सोशल चेंज स्लो होती है, चीज़ें देर लेती हैं। कलेक्टिव जो मॉडल हैं कलेक्टिविस्ट कल्चर के, वो काफ़ी देर तक कायम रहते हैं। और हम अपने इर्द गिर्द यही देखते हैं कि टेक्नोलॉजी भी आ गई, एजुकेशन भी आ गई, दुनिया का भी एक्सपोजर हो गया, लेकिन कुछ कन्वेंशनल सिस्टम पुरानी सोसाइटीज़ के अंदर कायम रहते हैं। हमारे यहाँ भी हैं, और जो कंट्रीज़ कन्वेंशनल कहलाती हैं, चाइना है या इंडिया है, जापान है, उनकी वो कन्वेंशंस कायम है, उनमें चेंज स्लो होती है। और उसकी वजह यह है कि वो एक लंबे अरसे से उनकी वो चीज़ें पक्की हो चुकी हैं, क्रिस्टलाइज हो चुका है उनका जो विरसा है। उनकी जो Socialization है वो बड़े फॉर्मल होती है, सोशली कंट्रोल्ड होती है और बड़ी नज़र आती है। ऑब्वियस बात है कि ये चीज़ें उस कल्चर के अंदर हर बंदे को सिखा दी गई हैं बड़े होते होते। और जो कल्चर करेक्टरिस्टिक्स हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग और पावरफुल होते हैं। इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ में बड़ी तेज़ चेंज होती है, ग्रुप्स अलग अलग न्यूमरस से होते हैं, बहुत यूनाइटेड नहीं होते। उनका जो पुराने मॉडल से सोसाइटी के अंदर जो मॉडल है उनसे वो काफ़ी इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, उनसे दूर होता है इंडिविजुअल। और जो सब ग्रुप है उनमें बड़ा फ़र्क होता है, मुख्तलिफ कल्चरल सब ग्रुप्स होते हैं, घर, फैमिलीज, नेबरहुड, प्रोफेशनल ग्रुप्स, उनकी आपस में इतने वैरायटी होती है।
ये कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं निज़ाम इंडस्ट्रियल सोसाइटी में, लेकिन उनमें बहुत डिस्पैरिटी भी होती है, इनइक्वालिटी होती है, और फिर डिस्पैरिटी होगी तो झगड़े भी होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट भी होते हैं। Socialization छोटे लेवल से लेके माइक्रोस्कोपिक लेवल से लेके और बड़े फ्रेमवर्क तक जाती है। सोशल इमेजिनेशन जो है वो सोसाइटी की रियलिटी से मैच करती है कि नहीं, ये एक स्ट्रक्चरल चेंज है, यानी एक बड़ी निज़ाम में चेंज लाने वाली चीज़ है। फिर कल्चरल पूल क्या होता है कि जो इंडिविजुअल हैं वो अपनी Socialization और कल्चर रिलेशन के, इन कल्चर रिलेशन के कल्चर में ढलने के अपने नुस्खे बनाते हैं, और ये इंडस्ट्रियल सोसाइटी के बाद मॉडर्न वर्ल्ड में ये प्रोसेस चल रहा है। और जो प्रोसेस है ना वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं कि किस चीज़ से हम गुज़र रहे हैं, उसमें क्या सीख रहे हैं, बजाय इसके कि आखिर में जाके क्या प्रोडक्ट निकलती है।